ये बताएं कि CAG और CGA दोनों के कामों में क्या फ़र्क है? CAG मतलब कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल और CGA मतलब controller controller general of accounts.
Sir CAG तो भारत की महालेखा परीक्षक है, मतलब सर्वोच्च निकाय है CAG, जो कि जितने भी हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के या फिर PSU या स्टेट गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के सभी PSU, उन सभी की अकाउंटिंग और ऑडिटिंग करता है। और सर CGA जो आपने दूसरा बताया, controller general of accounting,
Controller general of accounts.
sir, तो सर मुझे उसका पूरा ध्यान नहीं है, लेकिन मैं समझता हूँ कि वो जो हमारे अकाउंट्स की जो पद्धतियाँ हैं शायद उनके लिए जिम्मेदार निकाय होगा।